जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैप्टर स्टार्ट करते हैं जी। चैप्टर है जी हम लोग का 1 और सब्जेक्ट है आप लोग का Introduction to Entrepreneurship और आपके जो ऑथर हैं वो है जी ब्रूस बैरेंजर। इसकी आप बुक लें, उससे हम डिस्कस करेंगे चीज़ें। तो चैप्टर नंबर 1 है जी Entrepreneurship का, Introduction to Entrepreneurship. चलो जी मूव ऑन करते हैं इसको। ठीक है जी, ये आपके ऑब्जेक्टिव्स होंगे इसमें, जिसमें एक्सप्लेन हमने डिस्कस करना है Entrepreneurship क्या होता है, उसके डिफरेंट कॉन्सेप्ट, corporate entrepreneurship, लोग क्यों बनते हैं एंटरप्रेन्योर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, मिथ्स क्या हैं एंटरप्रेन्योर्स के, डेमोग्राफिक चेंज क्या है, इसका इम्पैक्ट क्या होता है लार्जर फर्म में ये, और एंटरप्रेन्योरियल प्रोसेस, ये सब हमें डिस्कस करना है इस चैप्टर में। चलो जी स्टार्ट करते हैं। पहले उस लूप में आते हैं कि एंटरप्रेन्योर है क्या, कि एंटरप्रेन्योर्स को किस तरह से हम डिफरेंशिएट करते हैं बिजनेसमैन से। तो पहले हम कुछ पिक्चर्स देखते हैं जिसमें डिस्कस किया गया कि एंटरप्रेन्योर्स है क्या। Different pictures, different quotation discuss करते हैं जिससे कुछ आइडिया मिलना शुरू होगा कि एंटरप्रेन्योर्स क्या है। वरना तो हम सिंपल एक डेफिनेशन देख लें, डेफिनेशन पढ़ लें जी एंटरप्रेन्योर्स ये होते हैं तो समझ आ जाएगी। लेकिन हम उस लूप में आते हैं, देखते हैं कि क्या क्या डिस्कस किया है क्या इस पर, इसकी इंपॉर्टेंस क्या बताई गई है। देखिए जी लिखा गया I create, I take risk, I live my passion, I am entrepreneur. Okay, कुछ समझ आ रही है। ओके, जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो रिस्क टेकर्स होते हैं, वो अपने पैशन पे काम करते हैं, बिजनेस पे कन्वर्ट करते हैं पैशन को। ओके, कुछ समझ आ रही है ना, हमें पिक्चर बन रही है। Okay, the true entrepreneur is a doer not a dreamer. Okay, ख्याली पुलाव नहीं बनाता एंटरप्रेन्योर जो है वो इम्प्लीमेंटेशन करता है। ओके, समझ आ रही है। ठीक है जी। Entrepreneur is someone which can convert a simple watermelon into a fresh watermelon juice. अच्छा ठीक है, ये कैसे? आप देखें जो बिजनेसमैन है ना वो क्या करते हैं, आपने शायद सुना हो कि सबसे पहले चीज़ मैन्युफैक्चर होती है कंपनी में, फिर वो जाती है होलसेल के पास, होलसेल उसको बल्क में चीज़ परचेज करता है, फिर दुकानदारों के पास जाती है जिसको हम कहते हैं रिटेलर, फिर रिटेलर जो है अपना प्रॉफिट मार्जिन रख के आगे चीज़ बेच देता है। लेकिन एंटरप्रेन्योर क्या करता है, वो चेंजेस लेके आता है, उसमें इनोवेशन लेके आता है, चीज़ें यहाँ वहाँ से देख के लेके उसमें चेंजेस लेके आता है और वो महंगी आगे बेच देता है, या अकॉर्डिंग टू the product जो डिमांड है उसके हिसाब, उस कीमत के हिसाब से आगे बेच देता है। ये है एंटरप्रेन्योर। ओके, अगेन हमें समझ आनी शुरू हो रही है जी कि जो एंटरप्रेन्योर है वो इनोवेटिव होता है, क्रिएटिव होता है, कस्टमर के लिए न्यू चीज़ बना के देता है। 99% of those who quit work for the one person that never gave up. Okay, समझ आ गई जी, एंटरप्रेन्योर वो है जो गिव अप नहीं करता।
ठीक है जी, अगली कोटेशन देखें। जैक मा, अभी डिस्कस करते हैं जैक मा कौन है, क्या है और उसकी कोटेशन कितनी इंपॉर्टेंस क्यों है। Don't hire the most qualified, hire the craziest one. Unfortunately हम लोग के ज़माने में ये कहा जाता है डिग्री है तो जॉब मिलेगी, अगर डिग्री नहीं है, स्किल्स हैं तो आपको जॉब नहीं मिलेगी। ऑल्दो अब चीज़ें चेंज होनी शुरू हो रही हैं, फेसबुक, गूगल, अमेज़न, अब ये लोग कहते हैं जी आपको प्रोफेशनल डिग्री की ज़रूरत नहीं है, if you have required skills you can join the company. और डिफरेंट बहुत से लोग हैं जो कॉलेज यूनिवर्सिटी ड्रॉप आउट्स हैं और उन्होंने अपने बिग एम्पायर बना लिया जी ऑर्गेनाइजेशन में। So qualification is not important, a perfect man is important for the job. आप वो हायर किए करें जो कि जो जिसके पैशन होता है, who has a craze to do something. अच्छा ठीक है जी। Everyone can tell you the risk and entrepreneur can see the reward. Okay, समझ आने शुरू हो गई को जो entrepreneur है वो रिस्क लेता है, वो रिवॉर्ड का सोचता है, जो बाकी लोग हैं वो रिस्क का सोचते हैं, नहीं यार ये काम रिस्की है, बिजनेस में लॉस होने के चांसेस हैं, लेकिन entrepreneur कहते हैं रिस्क है ऑफ कोर्स, लेकिन कामयाब हो गए तो इसका रिवॉर्ड ये है। Stay hungry, stay foolish. Another quotation for entrepreneurs. Entrepreneurs are always hungry to do something. कोई achievement हो भी जाती है, still they want to prove a point, still they want to achieve more, and stay foolish. सबको ना दिखाएं कि आप कितने अक्लमंद हैं, हमेशा foolish ही रहें। ये said in a sense कि अगर आप foolish रहेंगे तो आपको हर जगह से इंफॉर्मेशन मिलती जाएगी। You never know कि आपको कौन किस वक्त क्या इन्फॉर्मेशन देते हैं। अगर आप ये शो करवाते जाएंगे कि आपको सब कुछ पता है तो आप के जो सामने वाला बंदा है वो कुछ नहीं बोलेगा, वो तो यही सोचेगा इसको सब कुछ पता है। तो सुनते रहें, आपको कहीं ना कहीं से इंफॉर्मेशन मिलती जाएगी। So stay hungry and stay foolish. Okay जी, अब हम कुछ देखते हैं जी कि दुनिया में जो फेमस एंटरप्रेन्योर्स हैं कौन कौन से हैं दुनिया में या पाकिस्तान में। इसको हम जानते हैं, आप सब लोग जानते हैं जी, बिल गेट्स हैं। ओके, ये हैं जी सना सफ़ीना। सना सफ़ीना जो ब्रांड है वो ये दोनों हैं जी, उनके ऑनर हैं सना सफ़ीना, सॉरी। इनको आप जानते हैं जी, मलिक रियाज हैं। ये है जी फाउंडर ईबे के, ओमेडियार इनका नाम है, ईबे के फाउंडर हैं। और ये है जी फ्रेड स्मिथ, ये फेडेक्स के फाउंडर हैं।
जेफ हैं, सब लोग इनको जानते हैं मोस्टली। अभी दुनिया के सबसे the richest person in this planet is this guy Jeff. अब बिल गेट्स नहीं है, बिल गेट्स सेकंड पे है, मार्क जुकरबर्ग जो है वो थर्ड पे है, he is number one, he is number one. अच्छा, आप सोचें इसकी वर्थ प्रॉपर्टी कितनी होगी, कितने बिलियंस डॉलर होगी, सोचें, इसको सर्च करें, एक हेल्दी एक्टिविटी है। और अमेज़ोन में तो आजकल बहुत काम स्टार्ट हो चुका है, पाकिस्तान में भी अमेज़ोन के थ्रू लोग चीज़ बेचते हैं, परचेज़ करते हैं। अब तो फ्रीलांसिंग में भी आ गया ये। आप गूगल में सर्च करें, यूट्यूब में ई कॉमर्स के नाम से, तो आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाएगी इसकी कि किस तरह से अमेज़ोन से आप खुद पैसे कमा सकते हैं घर बैठ के। फिर रे, ये फाउंडर कह लें, founder, he is the one who founded the McDonald's. इसकी भी एक मूवी है the founder के नाम से, उसमें देखें किस तरह से इसने मैकडोनल्ड्स को आगे लेके चला। फिर जी ये फेसबुक के फाउंडर हैं लेरी एंड सर्गे, सॉरी फेसबुक के, गूगल के फाउंडर हैं ये लोग। फेसबुक के फाउंडर तो ये हैं मार्क जुकरबर्ग, इसको भी आप सब जानते हैं। मियाँ मंशा हैं, निशात ग्रुप ऑफ कंपनी के मालिक हैं, MCB के, एम्पोरियम आप जानते हैं। मोहम्मद यूनुस हैं, मोहम्मद यूनुस बैंकिंग सेक्टर का एक बहुत ज़बरदस्त नाम है। He was the one who introduced the concept of leasing, mortgage. ये बांग्लादेश के हैं बाय the way. फिर जी आपके हकीम मोहम्मद सईद, ये सेट लिखा हुआ लेकिन सईद नाम है इनका। ये हमदर्द दवाखाना, जो हमदर्द की जितनी चीज़ें हैं उनके फाउंडर हैं ये। वॉलमार्ट कंपनी है, बहुत famous Walmart retail chain company है दुनिया में। जिस तरह से हाइपर स्टार है ना, वैसे ये है। दुनिया में बहुत ज़्यादा इनकी ब्रांचेस हैं और कहा ही जाता है कि दुनिया में जो जितने एम्प्लॉयज़ काम करते हैं दुनिया में, उसका 1/3 से कुछ कम इनके स्टोर्स में काम करते हैं। इतने ज़्यादा स्टोर्स हैं इनके, इतनी ज़्यादा इनके ब्रांचेज हैं। अच्छा जी, अब जो नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर हैं जो आएंगे, मैं समझता हूँ कि वो सबसे ज़्यादा पावरफुल हैं, वो सबसे ज़्यादा उनका नाम है। आप लोग इख्तिलाफ भी कर सकते हैं कि वो कौन है। जी, the next big thing is you. आप लोग, आप में से कोई इस वक्त जो ये स्लाइड देख रहा है, सुन रहा है, आप में से कोई एक हो सकता है जो फ्यूचर का एक एंटरप्रेन्योर हो, जो अभी हमें नहीं पता, इंशाल्लाह।
ओके जी, कुछ फेमस पाकिस्तानी एंटरप्रेन्योर्स हैं, कुछ फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, हीरोज़ हैं, उनका मैंने यहाँ पे लिंक लगाया है, आप देखें, आपको बहुत से और मिलेंगे। यहाँ जो लिंक लगाया है वो एंटरप्रेन्योर्स का पाकिस्तानी, इसके अलावा इस जो वेबसाइट है इसमें अमेजिंग पाकिस्तानी हैं और भी हैं जिनकी बहुत खिदमत है पाकिस्तान के लिए, तो देखिएगा आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। फिर ऐसे ये वीडियो है एंटरप्रेन्योर्स पे, इसको देखें, ये मैंने यूट्यूब का एक लिंक लगाया है, ज़बरदस्त है, ये मैं आपको लिंक पेस्ट भी कर दूंगा उस पर नीचे लिंक पे। ओके, अब Entrepreneurship के Introduction में जाते हैं जी कि यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि according to 2010 studies 9.6% of American are actively engaged in starting a business। मतलब 10% जो अमेरिकन हैं आज से 10 साल पहले वो स्टार्टिंग बिजनेस में एक्टिव एंगेज रहे हैं। अब ये फिगर इंक्रीज हो गई है, इसको डिस्कस करते हैं कितनी है, क्या है। दुनिया में 100 मिलियन बिजनेसेस लॉन्च होते हैं हर साल, that is 11,000 per hour. ये दुनिया की बात हो रही है, that is a lot. इतने बिजनेस स्टैब्लिश होते हैं। या फिर ये डिस्कस करा कितने कामयाब होते हैं, कितने फेल होते हैं, लेकिन लोग इस तरफ जाते हैं। अच्छा, ये क्विक फैक्ट डिस्कस करते हैं। जो ये अमेरिका की फैक्ट बताया गया है कि अमेरिका में जो है वो 6 लाख से 8 लाख जो है वो न्यू कंपनी स्टैब्लिश होती है। सबसे ज़्यादा इसी सेक्टर में लोग काम करते हैं और यही सेक्टर जो है वो सबसे डायनामिक है, सबसे क्रिएटिव है। Entrepreneurship की बात कर रहे हैं।
इसकी इंपॉर्टेंस इस तरह से आप देख सकते हैं, जो बुक्स थी अमेज़न में वो पहले 45,000 थी, अब वो इंक्रीज़ हो गई 1 लाख प्लस चल गई हैं। कॉलेजेस में उसके कोर्सेज पहले कुछ साल पहले बहुत कम थे, 250, अब बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, 5,000 से भी अब काफ़ी ज़्यादा जा चुके हैं। अब पाकिस्तान में भी हर यूनिवर्सिटी में ये Entrepreneurship का कॉन्सेप्ट सब्जेक्ट होता है जो पहले नहीं था। अच्छा जी, अब Entrepreneurship है क्या, उसकी डेफिनेशन देखते हैं। स्टीवेंसन जो एक प्रोफेसर है, उसने Entrepreneurship की डेफिनेशन दी है। It is an process by which an individual pursue opportunity with individual को जो अपॉर्चुनिटी नजर आए उसको वो फॉलो करता है, उसके पास रिसोर्सेज हो या ना हो, कोशिश करता है कि एक अपॉर्चुनिटी है उसको बिजनेस में कन्वर्ट कर दे, उसको बिजनेस स्टार्ट कर दे। फिर है जी विल्सन एक कैपिटलिस्ट हैं, जो कैपिटलिस्ट होते हैं जो पैसा इन्वेस्ट करते हैं दूसरों के बिजनेस में। वो कहते हैं जी Entrepreneurship एक ऐसा आर्ट है जो आइडिया को कन्वर्ट बिजनेस में। आपके जहन में आइडिया है, कोई हर कोई नहीं उसको बिजनेस में कन्वर्ट कर सकता। अब Entrepreneurship क्या है जी, what they do, entrepreneur जो है वो जो उनके जहन में जब आइडिया आ जाए तो अपने सब रिसोर्सेज को, लोगों को वो इंटीग्रेट करता है, मिलाता है और एक इनोवेटिव बिजनेस में कन्वर्ट कर देता है। Okay, entrepreneurship is not just about the idea, it's also about the generation and implementation of an idea. मतलब ये सिर्फ आइडिया नहीं है, सिर्फ बिजनेस क्रिएट नहीं करना, बल्कि न्यू बिजनेस आइडिया को न्यू आइडिया को बिजनेस में कन्वर्ट। न्यू आइडिया याद रखें, न्यू आइडिया। ये हमेशा मैं एक चीज़ बताता हूँ कि entrepreneurs are those who sees the problem and convert the problem into a solution. कभी ऐसा होता है ना कि अपने दोस्त से हम लोग कहते हैं यार बिजनेस स्टार्ट करते हैं, कौन सा बिजनेस, यार आजकल ये बिजनेस बहुत चल रहा है, ये बिजनेस स्टार्ट करते हैं, लोग पैसे कमा रहे हैं। ऐसे नहीं है आपने सोचना, आपने सोचना है प्रॉब्लम्स क्या हैं और मुझे किस चीज़ का शौक है। उन सेक्टर में रहते हुए आपने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना है और उसका सोल्यूशन लेके आना है। फॉर एग्जांपल ये देखिए क्या प्रॉब्लम थी, रिक्शा जब अभी भी हैं लेकिन जब रिक्शा ही थे तो प्रॉब्लम क्या थी कि हमें जाना पड़ता था, जब भी रिश्तेदार आते थे वो कहते यार रिक्शा ले आओ, आप जाते थे चौक तक, वेट करते थे, हाथ हिलाया जी रिक्शे वाले <laughs> कोई आता था कोई नहीं, और काफ़ी टाइम लगता है। फिर आप निगोशिएशन करते थे, नहीं 500, नहीं 600, नहीं 250 देने भाई। उसके बाद आप रिक्शा लेके जाएं घर में, कितना मुश्किल काम होता था। अब भी आप घर में रिलेटिव आए, कोई बात नहीं जी फुप्पो जी अभी आपको ऊबर करवा दी, ऊबर घर आएगी, निगोशिएशन भी नहीं होगी, फिक्स रेट है और आप रिलेटिव को छोड़ भी आएगी और आपने खुद भी अगर जाना हो तो। क्या ज़बरदस्त अब ये सोल्यूशन है जी ऊबर का।
सो प्रॉब्लम, उसका हल, ये कामयाब एक बिजनेस होता है। पावर ऑफ Entrepreneurship पे एक और वीडियो है, ये देखते हैं। इस पे मैंने लिंक बनाई है, ये आप लोग देखिएगा।
ओके, entrepreneurship के डिफरेंट, जिस डिफरेंट सेक्टर में जाएंगे, अगर आप एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी फॉलो कर रहे हैं तो entrepreneurship में आ जाएगी। फॉर एग्जांपल, अगर कोई क्रिएटिव टीचर है, क्रिएटिव लेक्चरर है, तो उसको क्या बोलेंगे? वो एजुकेशन सेक्टर से उसको बोलेंगे एजुप्रेन्योरशिप। इसी तरह टेक्नोलॉजी में है तो टेक्नोप्रेन्योरशिप, इस तरह से उसके नाम इसमें आ जाते हैं। अब एक कॉन्सेप्ट है कॉर्पोरेट entrepreneurship, मतलब एक ऐसी फर्म है जिसमें entrepreneurship फर्म तो है, ओके, <clears throat> उससे न्यू इनोवेटिव बिजनेस आइडिया लेके आ गए, ठीक है, लेकिन अपने उसने बिजनेस को हैंडल कैसे करना है, अपने एम्प्लॉय को कैसे हैंडल करना है, अपने एनवायरनमेंट को कैसे देखना है, कितना क्रिएटिव सोचना है हर एक के लिए, उसको कहते हैं जी हम कॉर्पोरेट entrepreneurship. इसकी आपको एग्जांपल भी या ऐसे समझ आए कि देखें जो कंजर्वेटिव फर्म्स हैं, जो आम तंग नजरिए वाली सोच है, वो उनका कॉन्सेप्ट क्या है जी, वेट एंड सी। मतलब वेट एंड सी मतलब कि देखते हैं कि सोसाइटी में क्या चेंज आएगी, उसके हिसाब से हम अपनी प्रोडक्ट में चेंज लेके आएंगे। इनोवेशन की तरफ नहीं जाते और रिस्क टेकर नहीं होते वो लोग। ऑन the other hand जो एंटरप्रेन्योरियल फर्म है वो प्रोएक्टिव होते हैं, मतलब वो सोचते हैं ये चेंज आने वाला है तो उसके हिसाब से हमने टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना है, वरना लोगों ने हम लोग के जो प्रोडक्ट है उसको रिजेक्ट कर देंगे। इनोवेटिव होते हैं और रिस्क टेकर्स होते हैं। ये है जी कॉर्पोरेट entrepreneurship की एग्जाम्पल। सुंदर है जी, ये गूगल का CEO है, इंडियन है, और इसी गूगल में आप सर्च कीजिएगा कि इसकी तनख्वाह कितनी है, and you will be amazed to see के दुनिया में सबसे ज़्यादा कमाने वाला CEO यही है। और बाय the way अभी जो फेसबुक के फाउंडर हैं वो उन्होंने इसको काफ़ी उस कंपनी के शेयर्स बेच दिए हैं। फ्यूचर में इनका प्लान है कि इसको ही कंपनी बेच दें।
ये देखें जी, ये जो प्रोडक्ट्स हैं दो, ये कंजर्वेटिव फर्म की एग्जांपल है। अपने आप को एनवायरनमेंट के साथ चेंज नहीं कर सके तो उनको बहुत सेटबैक हुआ और वो नाकाम हो गए। Why become an entrepreneur? Entrepreneur क्यों बनते हैं? हर एक की अपनी अपनी चॉइस होती है। बुक में ये तीन मेंशन की गई है। मोस्टली जो लोग ये सोच के एंटरप्रेन्योर बनते हैं, desire to be their own boss, वो अपना खुद बॉस बनना चाहते हैं। वो रह नहीं सकते उस कैटेगरी में कि कोई और बॉस है, इंस्ट्रक्शंस नहीं सुन सकते, क्योंकि वो उसमें एक कुछ डिफरेंट करने की जुस्तजू होती है और वो एक सिस्टम में रह के आप इनोवेटिव नहीं हो सकते। बहुत रिस्ट्रिक्शन होती है अनलेस अनटिल जो फर्म है वो कॉर्पोरेट Entrepreneurship हो। Desire to pursue your own idea, employee के जहन में बहुत से आइडियाज़ होते हैं, क्योंकि वो मालिक नहीं होता, उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाता, तो वो सोचता है कि अगर मैं अपनी फर्म बनाऊंगा तो मैं ये आइडिया इंप्लीमेंट कर सकता हूँ, फिर वो अपनी फर्म बनाते हैं। Then है जी फाइनेंशियल रिवॉर्ड, फाइनेंशियल रिवॉर्ड, फिर है जी पैसा, कि आपको इवेंचुअली पैसा मिलेगा और पैसा भी एक मोटिव है बिजनेस स्टार्ट करने का। प्राइमरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? बहुत से होते हैं, आप ये इसमें चार लिखे गए। पैशन फॉर the business, उनका पैशन होता है बिजनेस के लिए कि हमने कुछ करके दिखाना है, मतलब बिजनेस ही करना है, उनका पैशन होता है फॉर डूइंग अ बिजनेस। फिर है जी प्रोडक्ट एंड कस्टमर फोकस, मतलब फोकस होते हैं उनके जहन में जो आइडिया है ना कि ये चीज़ कस्टमर के लिए बेनिफिशियल है, उनके जहन में आइडिया होता है, फोकस होता है कि कस्टमर के लिए चीज़ है, मुझे पता है कि ये चीज़ कस्टमर के लिए है क्योंकि मैंने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया है, मैं देखता हूँ कि कस्टमर कंप्लेन करते हैं, तो ये प्रोडक्ट है उनके, उसमें इसमें कामयाबी मिलेगी क्योंकि ये कस्टमर को चाहिए। टेनेसिटी डिस्पाइट फेलियर, मतलब नेवर गिव अप, मतलब डिटर्मिनेशन एक करेक्टरिस्टिक्स है जी एंटरप्रेन्योर का, they never give up. Failure के बावजूद वो गिव अप नहीं करते। बहुत से एंटरप्रेन्योर्स की अभी हम स्टोरीज देखेंगे भी, आपको लिंक भी दिखाऊंगा कि बहुत से एंटरप्रेन्योर्स हैं जो लाइफ में नाकाम होते गए और इवेंचुअली वो कामयाब हो गए। एग्जीक्यूशन इंटेलिजेंस, मतलब वो ख्याली पुलाव में नहीं जाते, they know how to execute the things और वो चीज़ों को इम्प्लीमेंट पे फोकस करते हैं। सिर्फ आइडिया जहन में नहीं है। अक्सर स्टूडेंट्स को देखता हूँ, कहते हैं कि सर ये आइडिया जहन में है, पता नहीं सर इसको मैं इम्प्लीमेंट कैसे करूँ। उसका मतलब एग्जीक्यूशन इंटेलिजेंस नहीं है उनमें। या आइडिया होता है, वो कहते हैं कि सर जैसे बीबीए की डिग्री खत्म हो जाएगी ना, मैं बिजनेस स्टार्ट कर दूंगा। इतनी इतनी देर तक 4-5 लोग बिजनेस स्टार्ट कर चुके होते हैं, उसका आइडिया कॉपी हो जाता है। ये उसकी एक्सप्लेनेशन दी गई यहाँ पे।
ओके जी, कुछ मिथ हैं। मिथ का मतलब होता है किस्से कहानियाँ जो कि सच नहीं है, सुनी सुनाई बातें जो होती है मिथ। Entrepreneurship की कुछ मिथ हैं। नंबर 1 मिथ है जी, entrepreneurs are born not made. ये गलत है। अगर एंटरप्रेन्योर बॉर्न हो तो सिर्फ हर बिजनेस ना कर पाए। ऐसे बहुत लोग हैं जो एंटरप्रेन्योर्स बाय बर्थ एंटरप्रेन्योर्स नहीं होते, लेकिन नाकामियाँ बहुत मिलती हैं, फिर उसके बाद वो एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं, उनको वो रिस्क लेते हैं, वो मार खाते हैं, सीखते हैं और फिर वो एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं। एक एग्जांपल उसकी मैंने यहाँ पे कोट की है, ये है जी जो पहले मैंने आपको इसकी पिक्चर दिखाई थी, जैक मा इसका नाम है जी, चाइना का है। इसको ज़िंदगी में ज़्यादातर नाकामियाँ ही मिली है। मतलब नाकामी की अगर आप यूट्यूब पे अगेन जाएँ तो डिटेल इसकी नाकामी की आपको वीडियोस मिल जाएगी। इसने खुद कहा है जी कि बैड लक मेरी इस तरह थी, इतनी मुझे नाकामी हुई कि मैं एक जगह पे इंटरव्यू देने गया, मे बी वो शायद KFC था, और उसमें 25 लोग थे, जिसमें ये 25th था, और उसमें से 24 लोगों को रखा गया, सिर्फ एक को रिजेक्ट किया और वो ये था बंदा। तो ये हर जगह जहाँ भी जॉब के लिए गया उसको यही कहा कि तुम अनफिट हो, तुम सूटेबल नहीं हो जॉब के लिए, तुम्हें जॉब मिलना बहुत मुश्किल है। Eventually he ended up starting his own business, Alibaba. और अली बाबा हमें पता है जी कहाँ कितना कामयाब हुआ। तो इसमें स्टार्टिंग में कोई स्किल्स नहीं थे या इसको एक्सपीरियंस नहीं था चीज़ों का, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जब नाकामी हुई फिर इवेंचुअली कामयाब हो गया। सो बॉर्न लीडर नहीं था ये। स्टिल हैविंग that ये स्किल्स होते हैं जो बॉर्न लीडर ना भी हों, स्टिल उनके छुपे हुए ये स्किल्स होते हैं जो पॉलिश करने होते हैं। वैसे मैं मानता हूँ कि हर इंसान में स्किल्स होते हैं, उसको उसकी नेचर के हिसाब से उसको बिजनेस करना चाहिए। कुछ लोग हैं जो कम बोलते हैं, उनके लिए कुछ और टाइप का बिजनेस होता है, उनकी स्किल्स कुछ और होती हैं, लेकिन स्टिल उनमें स्किल्स होते हैं। इसमें लिखा जी कि क्रिएटिव होते हैं, एनर्जी ज़्यादा होती है, सेल्फ स्टार्टर, सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है, विजनरी होते हैं, ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, लेकिन उनको अगेन ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है कि उनको बताना पड़ता है कौन से स्किल्स हैं आपके पास। इसीलिए स्कूल्स में करियर काउंसलिंग होती है, उनको स्टार्टिंग से ही बताया जाता है कि आप में ये स्किल्स हैं, आप इस करियर में जा सकते हैं। अच्छा जी, myth number 2, entrepreneurs are gambler. नहीं जी, ऐसा नहीं है। एंटरप्रेन्योर्स रिस्क टेकर तो होते हैं, गैम्बलर नहीं। गैम्बलर होते हैं कि जो जो रिस्क लेते हैं, जिनको आउटकम्स का नहीं पता, अनइवा रिस्क जिसे कहते हैं ना, ये वो होते हैं। लेकिन जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, yes of course they are risk takers, but they do not take risk blindly, they take risk with the calculation. उनको पता होता है कि नहीं, अगर काम नाकामी भी मिलती है लेकिन still they keep on going. वो कहते हैं कि नहीं, मुझे लगता है ये कामयाब होगा, तो वो रिस्क लेते जाते इवेंचुअली उनका रिस्क कामयाब हो जाता है। Entrepreneurs are motivated primarily by money. No, this is not true. Entrepreneur का बेसिक मकसद पैसा कमाना नहीं होता। पैसा आएगा उनके पास, ऑफ कोर्स पैसा हर एक को चाहिए, लेकिन जो मेन मकसद है वो पैसा नहीं होता है। Entrepreneur should be young and energetic. ऐसा नहीं है, बहुत से ओल्डर एज के लोग भी हैं जिन्होंने बहुत let start किया और बहुत कामयाब भी रहे। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक ये वीडियो लिंक लगाया है, those entrepreneurs who started late and they are successful। ये आप लिंक देखें, इसमें आपको और इंफॉर्मेशन मिलेगी कौन कौन सी फेमस कंपनी जिसके फाउंडर्स ने बहुत let start किया था।
डिफरेंट टाइप ऑफ स्टार्टअप्स हैं। एक तो है आपका सैलरी सब्स्टिट्यूट फर्म। ऐसी फर्म जो छोटी सी फर्म होती है, छोटी सी दुकान होती है, आपने अपनी जो तनख्वाह है उसका सब्स्टिट्यूट ढूंढ रहे होते हैं। मतलब आपकी अगर 50,000 तनख्वाह है, आप कहते हैं इससे अच्छा मैं एक छोटी सी दुकान डाल लेता हूँ, मुझे वहाँ से भी 50,000 ही मिलेंगे, लेकिन मैं अपना बॉस खुद दूंगा अपनी दुकान। तो ये सैलरी सब्स्टिट्यूट फर्म में आता है। एक लाइफस्टाइल फर्म में आता है। लाइफस्टाइल में जी आप कहते हैं कि नहीं, मुझे घर चाहिए, अच्छी कार चाहिए, वो चीज़ें मिल जाती हैं, तो फिर आप कहते हैं हाँ ये that what I wanted, लेकिन इससे आगे नहीं जा पाते आप। फॉर एग्जांपल आपका कोई स्टोर है, स्टोर से आपको 50,000 नहीं अच्छे पैसे मिल जाएंगे, रिटेल स्टोर है, तो उससे आगे नहीं भी आप जाते। एक फिर नेक्स्ट है जी आपका एंटरप्रेन्योरियल फर्म जो इनोवेटिव सोचता है, डिफरेंट सोचता है कि डिफरेंट क्या चीज़ करनी चाहिए, वो एंटरप्रेन्योर में आता है। डेमोग्राफिक चेंजेस क्या है? स्टडी ऑफ, मतलब डेमोग्राफिक है स्टडी ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशन, मतलब ह्यूमन की जो स्टडी है उसको कहते हैं डेमोग्राफी। वुमेन एंटरप्रेन्योर्स काफ़ी ज़्यादा इन हो चुकी है, ख़वातीन का रोल काफ़ी ज़्यादा हो चुका है बिजनेस में। उसके अलावा माइनॉरिटीज़ बहुत हो चुके हैं। माइनॉरिटीज़ ये यूएस की बताया गया, लेकिन दुनिया में माइनॉरिटीज़ वो होते हैं जिनकी तादाद कम हो। जैसे पाकिस्तान में अगर कहें माइनॉरिटीज़ कौन है, हिंदू बहुत कम है, तो अमेरिका में हिस्पैनिक हैं, एशियन हैं माइनॉरिटीज़ में। फिर सीनियर एंटरप्रेन्योर जो जिनकी एज ज़्यादा है वो भी जब पेंशन लग जाती है उनकी, अक्सर तब लोग बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं वो दुनिया में सबसे ज़्यादा होते हैं। According to one study, 7 out of 10 high school student want to start their own business. It's a huge number. Young entrepreneur सबसे ज़्यादा होती हैं आजकल दुनिया में। अच्छा जी, आप इसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या होता है? इकोनॉमिक इम्पैक्ट ये है कि जितनी एंटरप्रेन्योरियल फर्म होगी, बिग और स्मॉल, उससे इनोवेशन होती है। They always try to keep something, do something different. और जो स्मॉलर फर्म है वो कहा जाता है कि they are twice as innovative as the larger firm. इसका एक रीज़न ये भी कि आपका जो बॉस है वो उसकी इंटरेक्शन आपके साथ, एम्प्लॉय के साथ रहती है, ईजी टू मैनेज है और चेन ऑफ कमांड बहुत कम होती है और सिस्टम को चेंज इजीली किया जा सकता है। और जितनी एंटरप्रेन्योर फर्म होंगी उतने ही ज़्यादा जॉब क्रिएट होंगी। एक बिजनेस है उसमें 10 लोग काम करते हैं, अगर 10 बिजनेस हो तो 5 लोग काम करते हैं, 50, इसी तरह से नंबर इंक्रीज होते जाते हैं। जितने एंटरप्रेन्योरियल फर्म होंगी इतनी ही जॉब क्रिएट होंगी दुनिया में।
ये देखें, ये एग्जांपल दी गई यहाँ पे मैंने इनोवेशन से। ये देखिए मैकडॉनल्ड्स है, मैकडॉनल्ड्स का कोई आम सा बर्गर, हम कोई ह्यूज बर्गर की बात नहीं करते, और वो बर्गर आपको नहीं दिखा रहा यहाँ पे जो एडवर्टीजमेंट शो करता है। ये कस्टमर रिव्यू है, कस्टमर ने परचेज किए हैं। देखिए जी मैकडॉनल्ड्स के बर्गर्स हैं, आम सब पैटी है इसमें, आप देख लें, केचप भी ऑर्डिनरी है, सैलड भी किसी में है किसी में नहीं, चीज़ देख लें अजीब सी है। अब कस्टमर बार बार रिव्यू देता है, मैकडॉनल्ड्स फिर भी चेंजेस नहीं लेके आता। और पाकिस्तान में तो पहले था ही मैकडॉनल्ड्स, उनकी मोनोपोली थी। तो स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स ने देखा कि ये एक सेक्टर है, इसमें आना चाहिए, तो लोगों ने इसको देखते हुए बहुत ज़्यादा बर्गर पॉइंट पाकिस्तान में ओपन हो गए स्मॉल लेवल पे, और बहुत कामयाब चल रहे हैं। किसी ने जौहर टाउन संभाल लिया है, किसी ने गुलबर्ग संभाल लिया है, किसी ने कोई और पॉइंट संभाल लिया है। एज़ कम्पेयर टू मैकडॉनल्ड्स, ये देखें जोनी एंड जुगनू, शायद आपने सुना हो, इसकी एक DHA में ब्रांच है, एक जौहर टाउन में, शायद एक आधी और कहीं पे हो, सेम प्राइस है। और ये देखिए अगेन वही पिक्चर है जो एडवर्टीजमेंट के लिए नहीं है, कस्टमर रिव्यू है। आप उसके बर्गर देख के ही आइडिया लगा सकते हैं कितना हैवी है, और सेम प्राइस है। इस तरह से ये प्रेशराइज करते हैं मेन कंपनी को, लार्जर फर्म को। अच्छा जी, इम्पैक्ट और सोसाइटी क्या होता है Entrepreneurship फर्म का? हमें न्यू इनोवेटिव चीज़ें मिलती हैं, स्टैंडर्ड लिविंग है वो डिफरेंट हो जाता है, इम्प्रूव हो जाता है। जो लार्जर फर्म है उनको टफ कंपटीशन मिलता है, और लार्जर फर्म भी कोशिश करती है कि हम मुकाबले में रहें। अच्छा जी, एंटरप्रेन्योरियल प्रोसेस है, ये हमने डिस्कस करना है आने वाले चैप्टर में। इसमें कुछ स्टेप्स हैं। नंबर 1 है जी कि you decide that you want to be an entrepreneur. उसके बाद नंबर 2 में develop a business idea, ठीक, पहले डिसाइड, फिर आइडिया, फिर उस आइडिया को आप कन्वर्ट करते हैं एंटरप्रेन्योरियल फर्म में, मतलब फर्म को रजिस्टर करवाएं और फर्म को ग्रोथ की तरफ लेके गए। डिसाइड किया बनना है या नहीं, उसके बाद आइडिया सोचा, आइडिया को कन्वर्ट किया बिजनेस में और बिजनेस से ग्रोथ की तरफ ले गए। ये है जी एंटरप्रेन्योरियल प्रोसेस। और इस हर स्टेप में 2 2 3 3 या एक एक चैप्टर्स हैं। इसका यहाँ पे डिस्कस, ये देखिए जी यहाँ पे डिस्कस किस टॉपिक पे कौन सा चैप्टर है। और 12 मूवीज़ फॉर एंटरप्रेन्योर्स, ये कुछ मूवीज़ हैं, ये आप लोग देखें। इसमें बिजनेस का बताया गया है, कुछ ट्रू इवेंट पे हैं, कुछ एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स पे हैं। इसमें आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलेंगी कि जो एंटरप्रेन्योर है वो सोचता किस तरह से, वो क्या पैशन होता है उसमें, डिफरेंट क्यों होता है लोगों से और क्या अचीव करना चाहता है। So that is the end of the chapter. मिलते हैं अभी आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।